Hello everyone and welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं आपकी सलोनी मिस और आज की क्लास में मैं आपको पढ़ाऊंगी नया Chapter. Class 4th Maths का नया Chapter शुरू कर रहे हैं और हमारे नए Chapter का नाम है Halves and Quarters. सो क्या मतलब है halves and quarters का? और ये जो फोटो बनी हुई है यहाँ पे एक प्यारे से बच्चे की, ये तो फुली कंफ्यूज दिख रहा है, राइट? क्योंकि उसको भी समझ में नहीं आ रहा कि ये हाफ का मतलब क्या होता है और Quarters का मतलब क्या होता है। सो बेसिकली यहाँ पे हम इस Chapter में एक नई चीज सीखने जा रहे हैं, एक तरीके से जिसको मैं डिवीजन कह सकती हूँ। किसी भी चीज को कुछ हिस्सों में आप डिवाइड करोगे तो उनमें से ही कोई हिस्से हाफ कहलाते हैं और कुछ हिस्से कहलाते हैं Quarters. अब किस चीज को हाफ बोलते हैं और किसको बोलते हैं Quarters, उसके लिए तो इस Chapter को पढ़ने की जरूरत हमको पड़ने वाली है। तो यहाँ पे सबसे पहले बेसिक बेसिक थोड़ा सा तो मैं आपको बता देती हूँ कि ये देखो, एक ये जो कंप्लीट यहाँ पे क्या है, एक पिज्जा मान सकते हैं हम कि एक पिज्जा रखा हुआ है यहाँ पे और ये पूरा एक पिज्जा है गोल, राइट। और उसी पिज्जा को इधर क्या करा, चार पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया है ना, क्योंकि चार लोग होंगे खाने वाले तो सब एक एक पीस खा सकते हैं। और वहीं दूसरे पार्ट में उस पिज्जा को सिर्फ दो हिस्सों में ही डिवाइड किया गया था, तो दो ही लोग होंगे खाने वाले, आधा आधा पिज्जा दोनों ने खा लिया। तो ये कुछ डिवीजन से ही रिलेटेड है। अगर मैं बोल रही हूं कि किसी एक पूरी चीज को मैंने दो हिस्सों में डिवाइड किया है तो उसको हाफ बोलेंगे या क्वार्टर? उसको हम बोलेंगे हाफ। कि मैंने एक कंप्लीट चीज को अगर दो बराबर पार्ट्स में डिवाइड किया है तो उसको हम बोलेंगे कि मैंने इसको हाफ में डिवाइड कर दिया। वहीं अगर मैं कहूं कि मैंने एक कंप्लीट चीज को चार बराबर हिस्सों में डिवाइड किया है तो मैं बोलूंगी कि वो जो एक हिस्सा है वो क्या कहलाएगा, क्वार्टर कहलाएगा। यस स्टूडेंट, इसको हम 1/4 के हिसाब से भी लिखते हैं। अगर मैं फ्रैक्शन में बात करूं, 1/4 का मतलब है 4 जो नीचे लिखा है ये बता रहा है हमको चार इक्वल पार्ट्स, 4 इक्वल पार्ट्स, और ऊपर जो 1 है वो बता रहा है कि इन 4 इक्वल पार्ट्स में हम एक पार्ट की कर रहे हैं बात। इसीलिए अगर आप किसी कंप्लीट चीज को चार इक्वल, इक्वल पे ध्यान देना, आप किसी भी चीज को चार पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो, पर मेन है कि उसको चार इक्वल पार्ट्स में यानी कि बराबर बराबर चारों हिस्से होना चाहिए, तब जाके उनमें से एक हिस्सा क्या कहलाएगा, क्वार्टर कहलाएगा। तो थोड़ा सा तो वो क्लैरिफिकेशन मिल गया होगा आपके, ये जो हमारा नया Chapter है वो हमको हाफ और क्वार्टर का मतलब क्या समझाना चाह रहा है।
पर उसके पहले अब अपन आगे बढ़े, आज की क्लास में मैं एक अच्छा पूरा ओवरव्यू आपको दे दूंगी कि इस चैप्टर में हमको क्या-क्या आगे पढ़ना है। इसके पहले मैं आपको बता दूं कि पिछले क्लास में हमने कौन सा चैप्टर किया था फिनिश। पिछली क्लास में हम पढ़ रहे थे आपके क्लास 4th maths से ही, चैप्टर का नाम था कार्ट्स एंड व्हील्स। और कार्ट्स एंड व्हील्स में हमने बहुत ही अच्छी अच्छी इंटरेस्टिंग चीज़ें सीखी थी, नई नई चीज़ें सीखी थी, जिसमें मेन पार्ट था सर्कल का। सर्कल क्या होता है, कैसे ड्रॉ करते हैं, कंपास क्या होता है, कंपास की हेल्प से सर्कल कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, क्या होता है सर्कल का सेंटर, कैसे पता चलता है उसका रेडियस, क्या रेडियस के ऊपर सर्कल, सर्कल का साइज डिपेंड करता है, ये सारी बातों का आंसर आपको मिल गया था हमारे पिछले क्ल-, चैप्टर में, जिसका नाम था कार्ट्स एंड व्हील्स। सो ये चैप्टर हमने बिल्कुल प्रीवियस वीडियो में ही खत्म किया है। तो मैं बिल्कुल आपको बता दूं कि ये जो चैप्टर खत्म हो गया उसका आपको अच्छे से रिवीजन करते रहना है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर था। उसके बाद अब आज की क्लास से हम नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं, halves and quarters. तो सबसे पहले आपके बुक में, आपकी क्लास फोर्थ की मैथ्स मैजिक बुक में सबसे पहले इस चैप्टर में दी हुई है एक स्टोरी। अब मैंने आपको हाफ एंड क्वार्टर का मतलब इसीलिए समझा दिया पहले से ही क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी स्टोरीज दी हैं इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग, और इन स्टोरीज को ही पढ़कर हमको क्या करना है, हमें समझना है halves and quarters के बारे में। तो स्टोरीज से पढ़ाई करेंगे तो पढ़ाई तो बिल्कुल सिंपल बनी जाएगी ना, फिर लगेगा ही नहीं कि हम पढ़ाई कर रहे हैं, ऐसा लगेगा ये तो कोई हमको स्टोरी सुना रहा है। सो इसीलिए आपकी बुक को कुछ इस तरीके से डिजाइन किया गया है। तो वेरी फर्स्ट स्टोरी यहाँ पर दी हुई है आपकी बुक के पेज नंबर 94 पर। स्टोरी है मिंटू कैट और मोटू कैट की। ये दोनों फ्रेंड्स हैं और वहीं पे एक ये दोनों जो कैट हैं उनके साथ में यहाँ देखो एक क्या रखा हुआ है, चपाती रखी हुई है, रोटी रखी हुई है। अब क्या है इनकी स्टोरी, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, ये सब बच्चों को पता होती है बचपन में, मतलब इसीलिए आपके क्लास फोर्थ में रख दी गई है। जब मैं भी क्लास फोर्थ में थी तब मैंने भी ये स्टोरी बिल्कुल पढ़ी थी, है ना। सो ये जो कैट्स की स्टोरी है जिसमें बीच में कौन आ गया, एक मंकी आ गया है, और ये मंकी इन कैट्स को अच्छा खासा सबक सिखाने वाला है। अब वो क्या सिखाने वाला है कैट्स को, वो हम जानेंगे जब हम ये स्टोरी पढ़ेंगे। इसके बाद अगर मैं आगे बढ़ूं तो नेक्स्ट हमें दिया है हाफ हाफ। हाफ हाफ मतलब इसमें हम सीखेंगे कि किसी भी चीज़ को हम हाफ पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं तो वो उसका हर एक हिस्सा क्या होगा और कितना इक्वल पार्ट्स हमको मिलेंगे, उसको फ्रैक्शन में हम कैसे लिखेंगे। तो इस टॉपिक में हमको हाफ हाफ पढ़ना है। नेक्स्ट हाफ हाफ के बाद दिया है हाफ ऑफ हाफ। अब हाफ हाफ का मतलब आधा आधा होता है, है ना, लेकिन हाफ ऑफ हाफ का क्या मतलब होता होगा बच्चों?
हाफ ऑफ हाफ, इसको अगर मैं हिंदी में कन्वर्ट करके अगर आपको बताऊं तो आधे का आधा। हाफ ऑफ हाफ मतलब कि ऑलरेडी कोई चीज आधी है उसका भी आधा कर दो आप, तो क्या मिलेगा आपको? तो हाफ ऑफ हाफ मतलब आधे का भी आधा। तो आधे का भी आधा करने पे हमको कितने पीसेस मिलते हैं, कैसे हम हाफ ऑफ हाफ करते हैं, क्या उसी को हम क्वार्टर बोलते हैं? तो ये सारी चीजें आपको देखनी है इस वाले टॉपिक के अंदर। आगे अगर हम बढ़े हाफ ऑफ हाफ के बाद, तो नेक्स्ट दिया है हाफ ऑफ मैनी पीसेस, यानी कि कहीं कभी आपको बहुत सारे पीसेस मिल जाएं, उसका कोई आपको हाफ करने बोले तो कैसे करोगे? और बहुत सारे पीसेस कहाँ मिलते हैं? मोस्टली चॉकलेट्स में, राइट? चॉकलेट्स जो मिलती हैं उसमें इस तरीके के डिवीजन करके मिले होते हैं कि सब एक एक क्या कर लें, एक एक ये जो ब्लॉक है वो खाते जाओ। पर हमारा मन कहाँ मानता है, है ना? अपन को तो चॉकलेट देखते ही बिल्कुल प्यार आ जाता है चॉकलेट पर और पूरी खानी होती है। बट अकेले हो तो तो बढ़िया है, लेकिन अगर दो लोग हो शेयर करने के लिए फिर कैसे चॉकलेट खाएंगे? फिर तो देखो लड़ाई होने वाली है, बिल्कुल बिल्कुल फाइट हो सकती है अगर आप आपके कजन्स के साथ हो और एक चॉकलेट हो। तो उस केस में ऐसा कर सकते हैं, यही किया जाता है मोस्टली कि आप उस चॉकलेट को बिल्कुल हाफ में डिवाइड करो। अब यहाँ पर तो बहुत सारे पीसेस हैं उस चॉकलेट के, हाफ में कैसे डिवाइड करेंगे? एक पीस होता तो उसको बिल्कुल आधा तोड़ के हाफ में डिवाइड कर देते। तो वही चीज़ हमको यहाँ से सीखनी है कि हाफ ऑफ मैनी पीसेस कैसे किया जाए, कि जब कहीं हमको बहुत सारे पीसेस दिए हों किसी चीज़ में, उसमें हमको आधे आधे पीसेस डिवाइड करने हैं दो पार्ट्स में, तो वो हम कैसे करेंगे सॉल्व। तो ये है इसका मतलब हाफ ऑफ मैनी पीसेस का। नेक्स्ट देखिए आगे क्या दिया हुआ है, many shapes from a half sheet. कोई एक शीट है, पेपर की शीट, नॉर्मल पेपर है, शीट है, कुछ भी हो सकता है, कलरफुल शीट ले लो, नॉर्मल आपकी कॉपी में से एक पेपर ले लो। तो उस शीट में से हमको क्या करने होंगे इस टॉपिक में, अलग-अलग ऐसे दो ट्रायंगल्स कट करने होंगे इक्वल साइज के, और इन ट्रायंगल्स की हेल्प से हमको खूब सारे अलग-अलग डिजाइन्स और शेप्स बनाने होंगे। अब वो कैसे बनाना है तो ये तो हम आगे इस टॉपिक में ही जानेंगे। बाकी इतना समझ लो कि इसके लिए एक शीट लेकर रखना, सिजर्स लेकर रखना, जिससे हम बहुत ही प्यारे से हम ट्रायंगल्स यहाँ पे ब्यूटीफुल कट कर सकें। नेक्स्ट, तो यहाँ कुछ यहाँ पे हमें इस तरीके के डिजाइन्स बनानी है उन दो ट्रायंगल्स से। आगे दिया है many ways to cut into half. Many ways मतलब बहुत सारे तरीके हैं, मैनी वेज का मतलब बहुत सारे तरीके। अब बहुत सारे तरीके किस चीज के लिए? टू कट इनटू हाफ, यानी कि किसी भी चीज को आधे में कट करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं। ऐसा नहीं है कि आपको एक चपाती है आपके पास तो उसको इस तरीके से कट करो तभी वो आधी कट हो।
आप उसको कुछ और तरीके से भी कट कर सकते हो। कैसे? यहाँ पे कुछ इस तरीके से उसको कट कर सकते हो। बस ध्यान रहे कि दोनों तरफ जो फिर पार्ट निकले वो पार्ट कैसा हो, दोनों बराबर हो, तभी हम उसको बोलेंगे कि वो हाफ में डिवाइड हुआ है। तो सिर्फ एक डायरेक्ट तरीका नहीं होता किसी भी चीज़ को आधे में कट करने का, हाफ में डिवाइड करने का, एक से ज़्यादा तरीके हो सकते हैं। बस ध्यान रखने वाली बात कौन सी होती है, ध्यान हमको बस ये रखना होता है कि जब हाफ में कोई चीज़ डिवाइड हो गई, आधे आधे में कोई चीज़ डिवाइड हो गई, तो जो दोनों हिस्से हमको मिले हैं डिवाइड होने के बाद वो बराबर होना चाहिए, तभी हम बोल पाएंगे कि ये हाफ में डिवाइड हुआ है। क्लियर कहानी? तो ये चीज़ ध्यान में रखना सब लोग, छोटी छोटी बातें हैं जो भूल जाओ तो फिर आंसर जल्दी से गलत हो सकता है। तो इसमें बहुत सारे वही तरीके देखने हैं हमको कि किस किस तरीके से इनको हम ब्लॉक्स को, रेक्टेंगल्स को हाफ में डिवाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा कटिंग द केक। ओके, यहाँ तो मतलब एक के बाद एक अच्छी अच्छी चीजें आती जा रही हैं। अभी थोड़ी देर पहले चॉकलेट देखी थी और अब टॉपिक आ गया है केक का। सो, केक तो सबको ही पसंद रहता है, राइट? और आपको भी अब तो खाने का मन कर रहा होगा, पर अब यहाँ हमको केक खाने नहीं मिलने वाला। यहाँ एक्चुअली केक के ऊपर एक स्टोरी दी हुई है। क्या है स्टोरी? लिखा है यहाँ पे Rajni's father bought a cake. Okay, Rajni की स्टोरी है ये, उसके पापा केक लेकर आए हैं। अब केक को कट करना है, तो किस पार्ट्स में, कितने पार्ट्स में कट हो रहा है, उसको हम क्या बोलेंगे, तो वो सारी चीज़ें हम यहाँ केक के थ्रू क्या समझेंगे, हाफ और Quarters के बारे में समझेंगे। नेक्स्ट अगर अपन बढ़े इसमें तो बहुत सारे और यहाँ पर क्या है, क्वेश्चंस दिए हुए हैं कटिंग द केक के ऊपर। इन सारे क्वेश्चंस को हमको डिस्कस करना है और हर एक का आंसर भी हमको लिखना सीखना है। नेक्स्ट दिया है ग्रीडी कुंडू। अब कुंडू नाम का कौन है, एक ग्रीडी मैन है, यानी कि बहुत ही लालची इंसान है। तो ये जो लालची इंसान है कुंदू नाम का, अब वो किस चीज़ के लिए लालच दिखा रहा है, क्यों है ग्रीडी? ग्रीडी मतलब उसको हर चीज़ ज़्यादा ज़्यादा चाहिए होती है। फॉर एग्जाम्पल कि अगर आप मार्केट गए हो सब्ज़ी खरीदने के लिए, अब अपन मार्केट में गए, सब्ज़ी वाले ने बोला कि ये जो एक चीज़ है ये आपको बीस रुपए की मिलेगी, पर कुंदू तो बहुत ग्रीडी है, वो क्या कहने लगता है कि नहीं नहीं बीस की नहीं चाहिए मेरे को, इसको दस रुपए में दे दो मेरे को। तो वो भगा देगा शॉपकीपर, है ना, कि ऐसा थोड़ी होता है यार, इतना कोई कम नहीं करता है। पर कुंदू तो नहीं मानता, वो क्या है, बहुत ज़्यादा ग्रीडी यानी कि लालची इंसान है।
उसको तो सस्ते में चाहिए चीज़ें और ज़्यादा चीज़ें चाहिए। मतलब उसका मोटिव लाइफ का इतना है कि कम से कम वो पैसा खर्च करे, बहुत कम मनी स्पेंड करे वो, और ज़्यादा से ज़्यादा उसको चीज़ें मिल जाएं उस पैसे के बदले। अब हमेशा ऐसा थोड़ी होता है, आप जितनी अच्छी चीज़ खरीदने जाओगे उतना ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा आपको। लेकिन अगर ऐसा है कि आपको बिल्कुल पैसा खर्च नहीं करना, ज़रा सा पैसे में आपको चीज़ें चाहिए, तो तो फिर आपको बुरी क्वालिटी की ही चीज़ें मिलने वाली हैं, ये फॉर श्योर है। तो अब कुंदू क्या खरीदने गया था और कहाँ उसने अपना ग्रीडीनेस दिखाया, लालच दिखाया, वो हम पढ़ेंगे इसकी स्टोरी में। कौन सा नाम है? ग्रीडी कुंदू। आगे बढ़े अगर तो इससे रिलेटेड बहुत सारे हमको क्वेश्चंस भी दिए हुए हैं यही स्टोरी में, है ना। आगे स्टोरी भी बढ़ानी है हमको इसमें। और उसके बाद है using a price list. Price list का यूज करना है। तो देखो क्या होता है कि एक प्राइस लिस्ट बनी होती है। अब ये हमको शॉप्स पे ज़्यादा देखने नहीं मिलती, हाँ, लेकिन अगर जो अब नई नई शॉप्स खुल गई हैं, जो मॉल्स से अपन सब्ज़ी खरीद कर लेकर आते हैं, वहाँ ज़रूर ऐसी प्राइस लिस्ट हमको देखने मिल जाती है। उसमें क्या लिखा होता है, एक फिक्स्ड प्राइस लिखा होता है, यानी कि वहाँ पे बार्गेनिंग नहीं कर सकते आप, वहाँ तो उनका प्राइस क्या है, फिक्स है। जैसे कि यहाँ पे लिखा है टोमेटो और पर केजी, यानी एक किलो कितने के हैं, आठ रुपए के। तो अगर इस लिस्ट में लिखा है कि टोमेटो वन के जी एट रुपीज़ के हैं, तो अगर आप वन के जी ले रहे हो तो आपको एट रुपीज़ देने पड़ेंगे। और अगर आप वन से आधे ले रहे हो टमाटर, यानी कि हाफ के जी ले रहे हो तो हाफ रुपए देना पड़ेंगे। तो आठ के आधे कितने हो जाएंगे, चार। तो इस हिसाब से हमको इस प्राइस लिस्ट के बेसिस पे बहुत सारे क्वेश्चंस करने हैं सॉल्व कि हम कौन सी चीज़ कितना लेंगे तो उसका जो फाइनल मैं बोल सकती हूँ बिलिंग है वो कितनी होगी। क्योंकि अगर ये जो प्राइस दिया है वो एक एक किलो का दिया है कि अगर एक किलो आप टोमेटो ले रहे हैं तो वो एट रुपीज़ के होंगे, वन के जी पोटैटो ले रहे हैं तो वो ट्वेल्व रुपीज़ के होंगे, अगर वन के जी अनियन ले रहे हैं तो टेन रुपीज़ की मिलेंगी, कैरेट ले रहे हैं आप वन के जी तो they will be cost sixteen rupees, and अगर पंपकिन आप खरीद रहे हैं तो वन के जी पंपकिन आपको फोर रुपीज़ का मिलेगा। और यहाँ जो बच्ची खड़ी हुई है उसके पास देखिए एक हाथ में कुछ रुपए रखे हुए हैं, कुछ नोट्स हैं, और दूसरे हाथ में उसके एक लिस्ट है। यानी इसकी मम्मा ने बिल्कुल लिस्ट तैयार करके भेजा होगा इसको कि ये ये चीज़ लेकर आनी है और कितनी क्वांटिटी लेकर आनी है वो भी यहाँ पर लिस्ट में लिखा है। इस लिस्ट में सबसे पहली बात यहाँ क्या लिखी है देखिए, सबसे पहले इस लिस्ट में लिखा है पोटैटो हाफ के जी, वन बाय टू का क्या मतलब होता है, हाफ होता है, यानी कि आपको पोटैटो कितने खरीद के लेना है, आलू कितने खरीदना है, आधा किलो हाफ के जी लेना है।
नेक्स्ट लेना है पंपकिन, और पंपकिन लेना है टू केजीज के बराबर। सो पंपकिन का रेट यहाँ वन केजी का क्या है, फोर रुपीज है, तो टू केजी पंपकिन कितने का आएगा, कैसे उसको निकालेंगे, ये हम कैलकुलेशन इस टॉपिक में करने वाले हैं। नेक्स्ट दिया है कैरेट। कैरेट है वन फोर्थ के जी। अब ये वन फोर्थ के जी क्या होता है, वन के जी तो मतलब एक किलो, वन अपॉन टू मतलब हाफ के जी यानी आधा किलो। तो अब ये वन फोर्थ के जी का क्या मतलब है, तो जब स्टार्टिंग में हम कुछ स्टोरीज पढ़ रहे थे ना, half of half of half और हाफ हाफ जब हम पढ़ेंगे स्टार्टिंग में, उसमें हाफ ऑफ हाफ वाले में हम समझेंगे वन बाय फोर्थ का मतलब क्या होता है। एक्चुअली वन अपॉन फोर, जैसे कि मैंने आपको बताया वन बाय टू, तो हमने देखा जो नीचे वैल्यू लिखी रहती है वो टोटल अमाउंट बताता है कि टोटल दो इक्वल पार्ट्स हैं, उनमें से एक पार्ट की हम बात कर रहे हैं, तो उस एक पार्ट को हम वन बाय टू कहेंगे। अब वहीं अगर कोई क्या लिख दे वन बाय फोर, इसका मतलब अब टोटल क्या है, किसी चीज के चार बराबर हिस्से हैं, उन चार हिस्सों में से हम एक हिस्से की बात कर रहे हैं, तो उस एक हिस्से को हम बोलेंगे वन फोर्थ। इसका मतलब यहाँ जो कैरेट खरीदनी है उसको वो वन फोर्थ के जी खरीदनी है, यानी एक किलो के आप चार बराबर हिस्से करो, उनमें से एक हिस्सा जो है उतना बराबर चाहिए उसको कैरेट। क्लियर कहानी? तो ये चीजें हमें सीखनी है। क्लास फिफ्थ में पूरा एक नया चैप्टर भी मिलेगा आपको सेम इसी तरीके से, तो उसमें भी हमको क्या करना पड़ेगा, इन्हीं चीजों को कैलकुलेशन करना पड़ेगा। तो क्लास फिफ्थ के बच्चों को भी मैंने पढ़ाया है कुछ टाइम पहले ही ये चीज, तो यहाँ आपके लिए शुरुआत हो रही है, है ना। यहाँ आप अभी सिर्फ हाफ और Quarters के बारे में सीख रहे हो, फिर आगे जाके कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसीलिए इस चैप्टर को बहुत ध्यान से पढ़िएगा, क्योंकि अगर कोई भी चीज़ मिस हो गई तो आगे की क्लास में दिक्कत होगी, ये मैं बता रही हूँ आपको, है ना। तो चलिए इसके बाद यूजिंग अ प्राइस लिस्ट से हम क्या करेंगे, हमें एक लिस्ट दे दी कि एक किलो कोई भी चीज़ कितने रुपए की आ रही है, तो अब उस बेसिस पे हम निकाल लेंगे कि भाई फिर जितना चीज़ हमको खरीदनी है उसकी प्राइस क्या होगी। क्लियर? आगे बढ़ते हैं अपन। यूजिंग अ प्राइस लिस्ट के बाद है प्रैक्टिस टाइम। अरे बड़े दिनों से प्रैक्टिस टाइम नाम नहीं देखा था। प्रैक्टिस टाइम पेज 101 पे दिया है, यानी कि अब आपका टाइम आ गया है क्वेश्चन ही क्वेश्चन सॉल्व करने। खूब सारे कंसेप्ट और स्टोरीज से हमने नई नई चीजें सीख ली हैं और अब हमको क्वेश्चंस करने हैं सॉल्व, तो वो हम यहाँ देखेंगे। ए क्वेश्चन है, बी क्वेश्चन है, C question, D question, E, F, G, H, तो ये इतने सारे ए से लेके एच तक बहुत सारे इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस हैं। वही halves और Quarters पे बेस्ड, इनफैक्ट कलरिंग वाले भी कुछ क्वेश्चंस हैं इसमें, यानी कि हमको कलर करने का मौका मिलेगा और जहां भी कलर करने का मौका मिले उसको तो वैसे भी नहीं छोड़ना चाहिए, है ना। सो, हम वहां पे वो सारे क्वेश्चंस को हमें सॉल्व करना है प्रैक्टिस टाइम में। उसके आगे half and quarter of a metre.
अब मीटर क्या होता है, आपने सुना होगा क्या कि अगर कोई आप रस्सी खरीदने जाओ या कपड़ा खरीदने जाओ किसी चीज़ के लिए, तो ये जो रस्सी या कपड़ा, ये सारी चीज़ें कैसे नाप के मिलती हैं? मीटर्स में मिलती हैं कि एक मीटर रोप चाहिए मुझे, या एक मीटर लंबा पाइप चाहिए मेरे को, या चार मीटर लंबा कपड़ा चाहिए मेरे को। तो ये जो चीज़ें हैं ना, एक तरीके से हम क्या कर रहे हैं, इनकी लेंथ, लंबाई को नाप रहे हैं इन चीज़ों की। तो मीटर क्या है? लेंथ नापने की एक यूनिट है। अब ये यूनिट क्या होती है, तो बहुत सिंपल तरीके से मैं अगर आपको बताना चाहूँ तो वो तरीका ये है कि जैसे कि आपका वेट होता होगा, स्कूल में आपका हाइट और वेट नापा जाता है, आपका वजन और आपकी हाइट। तो हाइट काय में नापी जाती है? मोस्टली सेंटीमीटर्स में नापते हैं वो, और फिर उसको ही वो फीट और इंच में कन्वर्ट करके हमको बता देते हैं, है ना। तो या तो सेंटीमीटर में बता देते हैं सीधा कि आपकी हाइट इतने सेंटीमीटर है, यानी आपकी लंबाई इतने सेंटीमीटर या इतने फीट है। पर <coughs> अगर मैं वेट कहूँ, ठीक है, और वेट की बात करें यानी कि वजन की बात करें, तो वजन काय में नापते हो? आपका वजन कितना है? 20 किलोग्राम, 20 किलो वजन है, 20 किलोग्राम वजन है आपका। तो ये जो किलोग्राम कह रही हूं मैं 20, तो ये जो किलोग्राम है ये वजन यानी वेट नापने की यूनिट है। इसी तरीके से जो मैंने कहा आपकी हाइट बताते हैं, पाँच फीट हाइट है, तो फाइव फुट हाइट, तो ये जो फुट है ये क्या है? ये हाइट नापने की एक यूनिट है। यूनिट का मतलब समझे? इसी तरीके से लंबाई नापने की और यूनिट क्या है? सेंटीमीटर है, मीटर है, ये सारी यूनिट्स हैं। तो इन यूनिट्स में हम क्या पढ़ेंगे कि एक मीटर, अ मीटर का मतलब कि एक मीटर का हाफ करूं मैं तो वो कितना होगा, और एक मीटर का ही Quarters करूं, Quarters मतलब उसको चार हिस्सों में डिवाइड करूं तो फिर मुझे एक हिस्सा कितना मिलेगा, ये चीज हमको यहाँ पर फाइंड करनी है। और यकीन मानो सुनने में जितनी अजीब लग रही है, थोड़ी सी कठिन सी डिफिकल्ट सी लग रही है, उतनी ज्यादा आसान है एक्चुअली जब हम सॉल्व करेंगे। बस याद रखने वाली बात एक कन्वर्जन है कि एक मीटर किससे बनता है, हंड्रेड सेंटीमीटर से मिलके बनता है। सेंटीमीटर स्केल तो हमारे पास भी है, जो हम बॉक्स में रखते हैं उसमें नंबर्स कहाँ तक लिखे होते हैं सेंटीमीटर में, जीरो से लेके फिफ्टीन तक। उससे बड़ा आता है एक स्केल, उसमें नंबर जीरो से थ्री जीरो थर्टी तक, यानी कि जहां फिफ्टीन तक नंबर है यानी कि वो स्केल आपका फिफ्टीन सेंटीमीटर का है, जहां थर्टी तक नंबर है वो स्केल आपका थर्टी सेंटीमीटर्स का है। लेकिन यहां मैं कितने सेंटीमीटर की बात कर रही हूं, हंड्रेड सेंटीमीटर्स काफी ज्यादा हो जाएगा यहाँ तक। कम से कम आप खुद सोचो, आप 15 15 सेंटीमीटर का स्केल आगे बढ़ाते बढ़ाते देखना कि शुरुआत में एक मार्क लगा लेना और सीधे सीधे लाइन में वो आगे लेते जाना, 15 15 15 15 कब तक, जब तक वो टोटल मिला के 100 ना हो जाए। तो देखना फिर कि 100 सेंटीमीटर कितना बड़ा होता है और उतने बड़े हिस्से को 100 सेंटीमीटर की लंबाई को हम क्या बोल देते हैं, वन मीटर बोल देते हैं। तो ये चीज याद रहेगी अगर, तो फिर इस एक मीटर को हाफ यानी आधे में और क्वार्टर मतलब चार हिस्सों में डिवाइड करने में हमको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। क्लियर कहानी? आगे बढ़ते हैं। सो, यहाँ पे half and quarter of a metre हम समझ लेंगे यहाँ पर, और बहुत से क्वेश्चंस भी हैं यहाँ कन्वर्ट करने के, तो वो भी हम यहाँ सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट हमें मिलेगा शेयरिंग मिल्क। अब एक और हमें एक क्या मिल गया है, स्टोरी मिल गई है, और ये स्टोरी दी हुई है आपकी class 4th maths magic book के ही पेज नंबर 104 पर। अब टॉपिक है शेयरिंग मिल्क। अब शेयरिंग मिल्क का क्या मतलब होता है कि मिल्क को आप शेयर कर रहे हो यानी कि बांट रहे हो। तो अब किस तरीके से आप मिल्क को बांटोगे, हो सकता है बोला हो कि भाई एक दूध की बोतल है, एक मिल्क की बोतल है, उसको चार लोगों में बांटना है, तो आप कितना कितना मिल्क दोगे सारे चार लोगों को ताकि वो सबको इक्वल मिले। तो ये सारा शेयरिंग ऑफ मिल्क हम सीखेंगे इस टॉपिक के अंदर, इस स्टोरी के थ्रू। आगे अगर हम बढ़े तो दिया है बैलेंस द वेट। अब वेट का मतलब क्या होता है, मैं डब्ल्यू ए आई टी वाला वेट नहीं कह रही, एक बोलते हैं कि wait wait I tell you something, तो वो क्या है, रुको रुको मैं कुछ बताती हूँ आपको। वेट, एक वेट होता है रुको डब्ल्यू ए आई टी, पर यहाँ क्या है, यहाँ है W E I G H T. ये कौन सा वेट है, वजन वाला वेट है कि आपका वेट कितना है, आपका वेट 20 केजी है, मेरा वेट कितना है, मेरा वेट 60 केजी है। तो इस तरीके से हम क्या कह रहे हैं, वेट वाली बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे बैलेंस द वेट, वेट को बैलेंस करना है। बैलेंसिंग का क्या मतलब होता है, अगर आपने मेजरिंग स्केल्स देखे हों तो बैलेंसिंग मतलब एक तरफ तराजू पर जितना वजन है दूसरे तरफ भी उतना ही वजन रखो और दोनों बिल्कुल बीच में आके रुक जाएं कहीं पे, तो वो बैलेंस्ड हो गया। अगर ऐसे ऊपर नीचे हैं इस तरीके से तो वो बैलेंस्ड नहीं है। तो वेट बैलेंस करना यहाँ हम सीखेंगे। इसमें हमें देखेंगे कि अगर हमने एक साइड वन के जी रखा है तो दूसरे साइड हम कितने ग्राम्स रखें ताकि वो वेट क्या हो जाए, बैलेंस हो जाए। तो क्या वन के जी और कुछ ग्राम्स में भी रिलेशन है? तो मैं बता दूं सीक्रेट कि जैसे कि वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं ना, यानी हंड्रेड सेंटीमीटर से वन मीटर बनता है, ऐसे ही वन थाउजेंड ग्राम्स मिलाकर वन किलोग्राम बनता है। किसी को बताना मत, बट आप जरूर याद रखिएगा। क्लियर? तो उससे ही हम क्या करेंगे, वेट को बैलेंस करना सीखेंगे।
आगे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, वो हम सॉल्व करेंगे। फिर है वाई इज इट रॉन्ग। अब कुछ चीज हो गई है गलत, अब वो गलत क्यों हो गई, यहाँ पे कुछ कलर करके हमें हिस्से बताए गए हैं। बोला है इसको चार इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया, चार हिस्सों में डिवाइड किया, तो एक हिस्सा क्या होना चाहिए, वन फोर्थ होना चाहिए, पर ये वन फोर्थ नहीं है, क्यों? ऐसे ही इधर इसको दो हिस्सों में डिवाइड किया तो एक हिस्सा हाफ कहलाना चाहिए, आधा कहलाना चाहिए, पर वो वन बाय टू नहीं कहला रहा, ऐसा क्यों है? तो ये चीज यहाँ पे हमको गलती फाइंड करनी है कि ऐसी गलती यहाँ पर क्यों हो रही है। नेक्स्ट आगे प्रैक्टिस टाइम फिर से आ गया, ये प्रैक्टिस टाइम अलग है पहले वाले से। अब ये 106 पेज नंबर पे दिए हैं कुछ क्वेश्चंस, इनको हमको क्या करना है, सॉल्व करना है। सो ये एक और हमारा प्रैक्टिस टाइम मिल रहा है हमको। एंड then what, यहाँ पे कौन आ गया है, यहाँ पे ये क्या कोई टॉपिक है आपकी बुक में? नहीं, यहाँ तो लिखा हुआ है चैप्टर कंप्लीटेड, यानी कि बस इतने सारे जो अभी तक मैंने आपको टॉपिक बताए, इन्हीं टॉपिक्स को आपको क्या करना है, पढ़ा, पढ़ाई करनी है आपको क्लास 4th Maths के चैप्टर halves and quarters में। तो आज की क्लास में मैंने आपको एक पूरा ओवरव्यू दे दिया इस चैप्टर का, जिसमें हमने कुछ छोटी-छोटी चीजें भी समझ ली, मीटर सेंटीमीटर में रिलेशन, किलोग्राम ग्राम में रिलेशन, और क्या समझा हमने, हाफ का मतलब समझा, क्वार्टर का मतलब समझा, और पूरा एक आइडिया हो गया आपको कि अब मैं इस चैप्टर में क्या-क्या आगे पढ़ाऊंगी, सो that आपको जो भी चीजें पढ़नी है वो मैं पढ़ाने वाली हूँ ना, तो वो आपको एश्योरेंस हो जाएगा। तो अगली क्लास हम शुरू करेंगे कहाँ से, नेक्स्ट क्लास हम शुरू करेंगे शुरुआत से। वो शुरुआत में कौन सा, वो जो कैट और मंकी वाली स्टोरी थी, वहां पे हम यहाँ पे इस स्टोरी से शुरुआत करेंगे नेक्स्ट क्लास की, और कोशिश करेंगे ज्यादा से ज्यादा स्टोरीज हम पढ़ाई कर सकें। सो, आपको क्या करना है, तब तक जो पिछली क्लास में मैं ऑलरेडी चैप्टर्स पढ़ा चुकी हूँ उनको रिवीजन करते रहना। ऐसा नहीं होना चाहिए कि नए चैप्टर्स पढ़ के वो तो आसानी से समझ में आ रहे हैं, पर क्योंकि पिछले चैप्टर्स को पढ़ा काफी दिन हो गया तो उनको भूल गए। तो भूलना नहीं है, रिविजन करते रहना है। और आप विजिट भी कर सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट जो कि है magnetbrains.com। वहां आपको क्लास फोर्थ से लेके क्लास ट्वेल्थ तक सभी क्लासेस के नोट्स, वीडियो लेक्चर्स सब कुछ एक प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में अरेंज्ड मिल जाएंगे। और इतना ही नहीं, आप खूब मन लगा के पढ़ते रहिए Magnet Brains के साथ, क्योंकि यहीं पर आपको पहले दो चैप्टर्स पढ़ाने के बाद आगे के कोर्स के कोई पैसे नहीं मांग रहा आपसे, हाँ, बल्कि Magnet Brains अपने बेस्ट वीडियो क्लासेस, सारे चैप्टर्स, कंप्लीट कोर्स वीडियोस दे रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट। तो उसका बिल्कुल फायदा उठाइए। So keep studying. Thank you so much. Bye bye.